तमस्का नियूज इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूजा मोहन पांडे बुल्टन की शुरुआत करेंगे बड़ी औरहम जानकारी के साथ गांधी नगर में वाइबरन गुजरात कारिक्रम का यूजन हुआ है बैश्विक नेताओं से पीम मोदी की द्वी द्वी पक्षिय बैठा कुई है आपको बता दे कि मोजांबेक के राश्ट्रपती के साथ द्वी पक्षिय बैठा तिमोर लेस्ते के राश्ट्रपती के साथ द्वी पक्षिय बैठा राश्ट्रपती जोस रामोस होचा के साथ द्वी पक्षिय बैठा कुई है माइक्रोन टेक्नोलोजी के CEO संजे महरोत्रा से मिले है एपी मोलर गांधी नगर में वाइबरन गुजरात कारिक्रम का आयोजन हो रहा है जिसे लेकर PM नरेंद्र मोधी दुनिया भर के 36 देशों के वैश्वेक नेताओं के साथ विपक्षिया बैठ के कर रहे है गांधी नगर में हो रहे हैं इस कारिक्रम को लेकर PM मोधी ने तिमोर लेश्टे के राश्टपती के साथ विपक्षिया बैठक की है तो वही एपी मोलर मास्ट तो आपको बता दे कि वाइड ब्रेंड गुजरात समिट के पहले वैश्वेक नेताओं से दिपक्षिया बैठको का दौर प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने मुलाकात करी है तो चले ग्राफिक से जरी आपको बताते हैं कि क्या कुछ है गुजरात वाइबरेंड समिट पीम नरेंदर मोधी कई वैश्वेक नेताओं के साथ में दौर पक्षिय बारता कर रहे हैं गुजरात को और वाइबरेंड यानि की वोकल करने के लिए ग्लोबलाईज करने के लिए इससमिट का आयोरजन हो रहा है दौर पक्षिया बारता हुई है 10 जनवरी को पीम मोधी वाइबरेंड गुजरात ग्लोबल ट्रेंड शो का शुबारम करने वाले हैं PM Modi ने मुजांबिक के राष्टपती फिलिप जैन्सिटो न्यूसी के साथ में द्विपक्षिय बैठक करी है इसके साथ यापको पता दे PM Modi ने माइक्रोन टेक्नोलोजिय के CEO संजे महरोतरा से भी मुलाकात करी है कि हमेशा की तरह प्रधानमंत्री मोदी के साथ एक उत्कृष्ट बैठक हुई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांधी नगर में एपी मोलर और मास्क ग्रोप के सीयो कित सेविंसन के साथ में द्विपक्षिय बैठक करी है पीम मोदी ने डिकिन विश्व विद्याला के कुलपती प्रोफेसर इयान मार्टिन के साथ भी ध्विपक्षिय बैठक करी बैठक का दौर बेहत खास रहा है प्रधान मत्री नरेंद मोदी ने गांधी नगर में डीपी वर्ल्ड के सीयो सुल्तान एहमद बैनना सुलेयम के साथ भी मुलाकात करी है वाइबरन गुडरात ग्लोबल ट्रेड शो का शुबारंब प्रधान मत्री खुद करेंगे 10 जनवरी को पीम मोदी इसका उदगातन करने वाले हैं फिक्स के जरीए आपको तमाम जानकारी दे रहे हैं समिट में 10 से 12 जनवरी तक आपको चका चौंद देखने को मिलेगी खास बात क्या है इसके साथी बड़ी अपडेट आपको दे दे बाई जनवरी को आयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम है जो सूत्रों के अवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है पीम मोदी ने अपने मंत्रियों को नसीहत दी है सूत्रों के अवाले से बड़ी खबर बेतु के बयानों से बचे सभी मंत्रे पीम नरेंद्र मोदी ने कारिक्रम में किसी भी तरह की कोताही बरतने को कहा है कि किसी भी तरह की कोताही नहीं बरतनी है इसके लावा उन्होंने कहा है कि काम निर्विग्न संपन होना चाहिए कारिक्रम को भवितम बनाने की कोशिश करते रहे ये प्रधान मंत्री करते नजर आए हैं अपने शेत्रों में उत्सव का माहौल बनाए सुत्रों के वाले से बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं प्यम मोदी ने अपने मंत्रियों को नसियत दिये दोटूक शब्दों में कहा कि राम का काम है विग्ण नहीं पढ़ना चाहिए और बेतु के बयान नगर सामने आए तो खैर नहीं तो प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी जिनोंने राम के काज का बीड़ा खुद उठाया है इस बीच अपने मंत्रियों को नसियत देते नजर आए हैं बड़ी अपडेट है तो सूत्रों के अवाले से बड़ी कबर 22 जन्वरी को अयोध्या मे प्राण प्रतिष्टा कारिक्रम प्यम मोदी ने अपने मंत्रियों को नसियत इस दोरान दिये बेतु के बयान देखे विपक्ष की तरफ से लगातार राम अयोध्या धाम को ले करके अलग-अलग बयान सामने आ रहे हैं और ऐसे में इस तरह के बयान बीजेपी या एंडिये पक्ष की तरफ से सामने ना आ हैं इसको देखते हुए प्रधान मंत्री ने साफ और इस्पश नसियत दे रखी है बेतु के बयानों से बचे सभी मंत्री मुंबई में E.D. की बड़ी कारवाई हुई उद्धव ठाकरे के करीबियों के ठिकानों पर चापे मार कारवाई हुई है साथ जगहों पर E.D. की चापे मार कारवाई जारी है रविंद्र के सायोगियों के साथ अस्थानों पर चापे मारे भूमी उपयोग की शर्तों में कथित रूप से हेर फेर करके जागेश्वरी में एक होटल के निर्माड के मामले में उदव गुट के नेता और विधाया रविंद्र वाईकार और उनके सायोगियों से सम्मंदित साथ जगहों पर E.D. की रेट चल रही है रेट लगाता ज़्वारी है वक्तियों आपर एक छोड़े से ब्रेक का